भक्तों, मैं जो आपको कथा सुनाने जा रहा हूँ, जो नवरात्रि हमारे 15 अक्टूबर 2023 रविवार से प्रारंभ होने वाले हैं, उसकी कथा सुनाने जा रहा हूँ। आप सच मानना, अगर इस कथा को अपने कम से कम 10 मित्रों को शेयर करोगे तो आपको वही फल प्राप्त होगा जो एक व्यक्ति को होता है। आपको अगर 100 व्यक्तियों को शेयर कर दिया तो समझ लीजिए इस कथा का फल आपको दोगुना प्राप्त हो जाएगा। ये सत्य बात है। हमारे सनातन धर्म में ही तो कहा है, सर्वे भवन्तु सुखना, सर्वे संत नरामया, सर्वे भद्राणी पश्यन्तु माँ कश्चित् दुख भावे। जब हम सभी के सुखी रहने की भावना प्रकट करते हैं, सभी के प्रसन्न होने की भावना प्रकट करते हैं, तो हमें उसका फल दोगुना प्राप्त होता है। तो दोगुना फल जब ही प्राप्त होगा जब आप अपने मित्रों को, स्वजनों को, परिवारजनों तक इस कथा को पहुंचाएंगे। तो आप पहुंचाने का रास्ता क्या है कि हमारी इस वीडियो को अपने सभी मित्रों को शेयर करना ना भूलें। मैं आपको ये कथा प्रारंभ कर रहा हूँ, ध्यानपूर्वक सुनें। नवरात्रि में इस कथा को प्रतिदिन सुनें और जब भी आप सुनेंगे तो आपको कुछ ना कुछ इससे सीखने को प्राप्त होगा, ऐसा मेरा मानना है। इसीलिए आप इस कथा को आगे शेयर करना ना भूलें। राधे राधे। सभी भक्तों को राधे राधे, जय श्री राधे, जय माता दी। भक्तों, हमारी अंग्रेजी तारीखों के अनुसार अब की बार शारदीय नवरात्रि 15 अक्टूबर 2023 रविवार से प्रारंभ होकर ये 23 अक्टूबर 2023 सोमवार तक रहेंगे। सोमवार को जो है का समाप्त होंगे। और हिंदू नब्बे हिंदू वर्ष के अनुसार संवत 2080 के अनुसार आश्विन शुक्ल पक्ष क्वार का महीना जिसे बोलते हैं, प्रतिपदा से प्रारंभ होकर आश्विन शुक्ल पक्ष नवमी को समापन होगा। तो 15 अक्टूबर 2023 रविवार को इसकी कलश स्थापना होगी और पहला नवरात्रा माँ शैलपुत्री का होगा। 15 अक्टूबर 2023 रविवार को कलश स्थापना का जो मुहूर्त है प्रातः ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक रहेगा। कलश स्थापना की अवधि लगभग 40 मिनट की है। तो भक्तों, मैं आपको नवरात्रि के बारे में पूर्ण जानकारी दे देना चाहता हूँ। आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए। हम नवरात्रि के बारे में पूरी कथा सुनाएंगे। अगर आपने ये नवरात्रि की कथा सुन ली तो आप जो है का सभी कलेशों से दूर हो जाएंगे, घर में सुख शांति आएगी, ये कंफर्म मानना। तो आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। अधूरा ज्ञान बहुत बुरा होता है। आप अगर आपके पास बैठ कर के सुनने का समय नहीं है तो आप कान में लीड लगा करके भी सुन सकते हैं। जब भी आपके सम, पास समय हो तब सुन सकते हैं। लेकिन निवेदन करूंगा कि लीड लगाकर कान में बिल्कुल चले नहीं, कोई दुर्घटना हो सकती है। आप अगर स्थायी रूप से बैठें तभी लीड लगाकर आप कान में सुनें।
तो मैं आपको नवरात्रि के बारे में आपको यह कथा सुनाने जा रहा हूँ। ध्यानपूर्वक सुने कि नवरात्रि में किस तरह से तैयारी करें। तो घट स्थापना, जिसको कलश स्थापना बोलते हैं, दुर्गा पूजन की सामग्री क्या है? गंगाजल, रोली, मोली, पान सुपारी, धूपबत्ती, घी का दीपक, फल, फूल, माला, बिलपत्र, चावल, केले केले का खंबा, बंधनवार के वास्ते आम के पत्ते, चंदन, घट, नारियल, हल्दी की गांठ, पंचरत्न, लाल वस्त्र, पूर्ण पात्र, चावल से भरा हुआ पात्र, बर्तन, गंगा की मृतका, जौ, जब, बतासा, सुगंधी तेल, सिंदूर, कपूर, पंच सुगंध, नैवेद्य के वास्ते फल इत्यादि, पंचामृत, दूध, दही, मधु, चीनी, पंचगव्य, गाय का गोबर, गौ मूत्र और गौ दूध, दही, गौ घृत, दुर्गा जी की स्वर्ण मूर्ति तथा मृतका की प्रतिमा, जो मूर्ति मतलब मूर्ति जो है दुर्गा जी की प्रतिमा, मिट्टी, मृतका मतलब मृतका बोलते मिट्टी मिट्टी की प्रतिमा, कुमारी पूजन के लिए वस्त्र, आभूषण तथा नैवेद्य अष्टमी के ज्योति पूजन के वास्ते उपरोक्त सामग्री, डाब, घृत, गंगाजल, ये सब सामग्री लेकर के इकट्ठी रखें। अब श्री दुर्गा नवरात्रि का व्रत कैसे करें, नियम क्या है, ध्यानपूर्वक सुनिए। इस व्रत में उपवास या फलाहार आदि का कोई इतना विशेष महत्व नहीं है। अगर आप बीमार हैं या कोई आपको शरीर में कोई रोग लगा है तो व्रत रखना इतना आवश्यक नहीं है, क्योंकि कहते हैं अब पहले अपना स्वास्थ्य देखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बीमार हैं और व्रत रहते हैं तो वह व्रत भी आपके लिए मान्य नहीं होगा, मान्य नहीं होगा, क्योंकि आपको परेशानी है। भगवान नहीं कहते कि आप परेशान हो, आप अगर स्वस्थ हैं तो ही व्रत रखें, ऐसा मानना है। प्रातःकाल उठकर स्नान करके मंदिर में जाकर या घर में ही नवरात्र में दुर्गा जी का ध्यान करके यह कथा पढ़नी चाहिए। कौन सी कथा पढ़नी चाहिए, मैं आपको पूर्ण कथा सुनाने जा रहा हूँ, आप हमारे साथ अंत तक बने रहिए। कन्याओं के लिए यह व्रत विशेष फलदायक है। श्री जगदम्बा की कृपा से यह विघ्न दूर होते हैं। कथा के अंत में बारंबार दुर्गा माता तेरी सदा ही जय का उच्चारण करें। अगर आप नवरात्रि में रह रहे हैं तो माँ का गुणगान करना तो अनिवार्य बनता है। और माँ खासकर बहनों के लिए ये कथा बहुत ज़रूरी है, प्रतिदिन बैठ कर के सुने। अगर आपके पास कोई पुस्तक नहीं है तो आप हमारी कथा को, वीडियो को प्रतिदिन सुनेंगे तो लाभ प्राप्त होगा, <clears throat> ऐसा मानना है। नवरात्रि व्रत कथा क्या है मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ध्यानपूर्वक सुने। एक बार बृहस्पति जी ने ब्रह्मा जी से कहा, ब्रह्मन आप अत्यंत बुद्धिमान, सर्वशास्त्र और चारों वेदों को जानने वालों में श्रेष्ठ हैं। हे प्रभु, कृपा कर मेरा वचन सुनिए। चैत्र, आश्विन, माघ और आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष में नवरात्र का व्रत और उत्सव क्यों किया जाता है? हे भगवान, इस व्रत का फल क्या है, किस प्रकार करना उचित है और पहले इस व्रत को किसने किया, सो विस्तार पूर्वक बताइए। बृहस्पति जी का ऐसा प्रश्न सुनकर ब्रह्मा जी कहने लगे, बृहस्पति, प्राणियों के हित करने की इच्छा से तुमने बहुत ही अच्छा प्रश्न किया है। जो मनुष्य मनोरथ पूर्ण करने वाली दुर्गा, महादेवी, सूर्य और नारायण का ध्यान करते हैं, वे मनुष्य धन्य हैं। यह नवरात्र व्रत संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाला है। इसके करने से पुत्र चाहने वाला को पुत्र, धन चाहने वाले को धन, विद्या चाहने वाले को विद्या और सुख चाहने वाले को सुख मिल जाता है। इस व्रत को करने से रोगी मनुष्य का जो है का रोग दूर हो जाता है और का, कारागार में पड़ा हुआ मनुष्य बंधन से छूट जाता है। मनुष्य की तमाम विपत्तियां दूर हो जाती हैं और उसके घर में संपूर्ण संपत्तियां आकर उपस्थित हो जाती हैं। बंध्या और काक बंध्या के इस व्रत के करने से पुत्र हो जाता है। ऐसा कोई भी मनोरथ नहीं है जो समस्त पापों को दूर करने वाले इस व्रत के करने से सिद्ध नहीं हो सकता है। जो मनुष्य इस अलभ्य मनुष्य देह को पाकर भी नवरात्र का व्रत नहीं करता है, वह माता पिता से हीन हो जाता है, अर्थात उसके माता पिता मर जाते हैं और वह अनेक दुखों को भोगता है। उसके शरीर में कुष्ठ हो जाता है और अंगहीन हो जाता है, उसके संतानोत्पत्ति उत्पत्ति नहीं होती है। इस प्रकार वह मूर्ख अनेक दुख भोगता है। इस व्रत को न करने वाला निर्दयी मनुष्य धन और धन से रहित हो, भूख और प्यास के मारे पृथ्वी पर घूमता है और गूंगा हो जाता है। जो सुहागिन स्त्री भूल से भी इस व्रत को नहीं करती हैं, वह पति से हीन होकर नाना प्रकार के दुखों को भोगती हैं। यदि व्रत करने वाला मनुष्य सारे दिन का उपवास न कर सके तो एक समय भोजन करे और उस दिन बांधों सहित नवरात्र व्रत की कथा श्रवण करे। ब्रह्मा जी ने आगे कहा कि बृहस्पति, जिसने पहले इस महाव्रत को किया है उसका पवित्र इतिहास मैं कहता हूँ, मैं तुम्हें सुनाता हूँ, तुम सावधान होकर सुनो। इस प्रकार ब्रह्मा जी के वचन सुनकर बृहस्पति जी बोले, हे ब्राह्मण, मनुष्य को कल्याण करने वाले इस व्रत के इतिहास को मेरे लिए कहो, मैं सावधान होकर सुन रहा हूँ। आपकी शरण आए हुए मुझ पर कृपा करो।
ब्रह्मा जी बोले, पीठत नाम के मनोहर नगर में एक अनाथ नाम का ब्राह्मण रहता था। वह भगवती दुर्गा का भक्त था। उसके संपूर्ण सद्गुणों से युक्त मानो ब्रह्मा जी की सबसे पहले रचना हो, ऐसी यथार्थ नाम वाली सुमति नाम की एक अत्यंत सुंदर कन्या पैदा हुई। वह कन्या सुमति अपने घर पर बालकपन में अपनी सहेलियों के साथ क्रीड़ा करती हुई इस प्रकार बढ़ने लगी जैसे शुक्ल पक्ष में चंद्रमा की कला बढ़ती है। जैसे शुक्ल पक्ष में चंद्रमा दिनों दिन जैसे बढ़ता है, ऐसे वह कन्या बढ़ने लगी। उसका पिता प्रतिदिन दुर्गा जी की पूजा और होम किया करता था। उस समय वह भी नियम से वहाँ उपस्थित होती थी। एक दिन वह सुमति अपनी सखियों के साथ खेलने लग गई और भगवती के पूजन में उपस्थित नहीं हुई। उसके पिता को पुत्री की ऐसी असावधानी देखकर क्रोध आया और पुत्री से कहने लगा कि हे दुष्ट पुत्री, आज प्रभात प्रभात से तुमने भगवती का पूजन नहीं किया, इस कारण मैं किसी कुष्ठी और दरिद्र मनुष्य के साथ तेरा विवाह करूँगा। इस प्रकार मैं किसी कुष्ठी और दरिद्र मनुष्य के साथ तेरा विवाह करूँगा। इस प्रकार कुपित पिता के वचन सुनकर सुमति को बड़ा दुख हुआ और पिता से कहने लगी कि हे पिताजी, मैं आपकी कन्या हूँ, मैं आपके इस सब तरह से अधीन हूँ, जैसी आपकी इच्छा हो वैसा ही करो। रोगी कुष्ठी अथवा और किसी के साथ जैसी तुम्हारी इच्छा हो मेरा विवाह कर सकते हो। होगा वही जो मेरे भाग्य में लिखा है। मेरा तो इस पर पूर्ण विश्वास है। मनुष्य न जाने कितने मनोरथों को चिंतन चिंतन करता है, पर होता वही है जो भाग्य में विधाता लिखा, लिख देता है। जो जैसा करता है उसको फल भी उस कर्म के अनुसार ही मिलता है, क्योंकि कर्म करना मनुष्य के अधीन है, पर फल सदैव जो फल है वो देवताओं के अधीन है। जैसे अग्नि में पड़े हुए तृणादि उसको अधिक प्रदीप्ति कर देते हैं, उसी तरह अपनी कन्या के ऐसे निर्भयता से कहे हुए वचन सुनकर उस ब्राह्मण को अधिक क्रोध आया। तब उसने अपनी कन्या का एक कुष्ठी के साथ विवाह कर दिया और अत्यंत क्रुद्ध होकर पुत्री से कहने लगा कि जाओ जाओ, जल्दी जाओ, अपने कर्म का फल भोगो, देख, देखे केवल भाग्य भरोसे पर रहकर क्या करती हैं। इस प्रकार कहे हुए पिता के कटु वचन वचनों को सुनकर सुमति अपने मन में विचार करने लगी कि अहो मेरा बड़ा दुर्भाग्य है जिससे मुझे ऐसा पति मिला। इस तरह अपने दुख का विचार करती हुई वह सुमति अपने पति के साथ वन चली गई और भयानक वन में कुशायुक्त उस स्थान पर उन्होंने वह रात बड़े कष्ट से व्यतीत की। उस गरीब बालिका की ऐसी दशा देखकर भगवती पूर्व पुण्य के प्रभाव से प्रकट होकर सुमति से कहने लगी कि हे दीन ब्राह्मणी, मैं तुम पर प्रसन्न हूँ, तुम जो चाहो वरदान मांग सकती हो, मैं प्रसन्न होने पर वनवांछित फल देने वाली हूँ। इस प्रकार भगवती दुर्गा का वचन सुनकर ब्राह्मणी कहने लगी कि आप कौन हैं जो मुझ पर प्रसन्न हुई, यह सब मेरे लिए कहो और अपनी कृपा दृष्टि से मुझ दीन दास दासी को कृतार्थ करो। ब्राह्मणी को ऐसा वचन सुनकर देवी कहने लगी कि मैं आदि शक्ति हूँ और मैं ही ब्रह्मा, विद्या और सरस्वती हूँ। मैं प्रसन्न होने पर प्राणियों को दुख दूर कर उनको सुख प्रदान करती हूँ। हे ब्राह्मणी, तुम मुझ पर तेरे पूर्व जन्म के पुण्य के प्रभाव से प्रसन्न हूँ। तुम्हारे पूर्व जन्म का वृत्तांत सुनाती हूँ, सुनो। तू पूर्व जन्म में निषाद भील की स्त्री थी और अति पतिव्रता थी। एक दिन मेरे पति निषाद ने, मतलब कि जो कन्या थी ब्राह्मणी बनी, तेरे पति निषाद ने चोरी की। चोरी करने के कारण तुम दोनों को, तुम दोनों लोगों ने तेरे को और तेरे पति को भोजन नहीं, भी नहीं दिया। इस प्रकार नवरात्रि के दिनों में तुमने ना तो कुछ खाया और ना जल ही पिया, इसीलिए नौ दिन तक नवरात्र का व्रत हो गया। हे ब्राह्मणी, उन दिनों में जो व्रत हुआ उस व्रत के प्रभाव से प्रसन्न होकर तुम्हें मनवांछित वस्तु दे रही हूँ, तुम्हारे जो इच्छा हो सो मांगो। इस प्रकार दुर्गा के कहे हुए वचन सुनकर ब्राह्मणी बोली कि अगर आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो हे दुर्गे, आपको प्रणाम करती हूँ, कृपा करके मेरे पति के कोढ़ को दूर करो। देवी कहने लगी कि उन दिनों में जो तुमने व्रत किया था उस व्रत के एक दिन का पुण्य अपने पति का कोढ़ दूर करने के लिए अर्पण किया था करो, और मेरे प्रभाव से तेरा पति कोढ़ से रहित और सोने के समान शरीर वाला हो जाएगा। ब्रह्मा जी बोले, इस प्रकार देवी का वचन सुनकर वह ब्राह्मणी बहुत प्रसन्न हुई और पति को निरोग करने की इच्छा से ठीक है ऐसे बोली। तब तब उसके पति का शरीर भगवती दुर्गा की कृपा से कुष्ठहीन होकर अति कांति युक्त हो गया, बहुत सुंदर हो गया उसका पति, और जिसकी कांति के सामने चंद्रमा की कांति भी तीक्ष्ण हो जाती है। वह ब्राह्मणी पति की मनोहर देह को देखकर देवी को अति पराक्रम वाली समझकर स्तुति करने लगी। हे दुर्गे, आप दुर्गति को दूर करने वाली, तीनों तीनों जगत का संताप हरने वाली, समस्त दुखों को दूर करने वाली, रोगी मनुष्य को निरोग करने वाली, प्रसन्न होने पर मनवांछित वस्तु को देने वाली और दुष्ट मनुष्य का नाश करने वाली हो। तुम ही सारे जगत की माता और पिता हो। हे अम्बे, मुझ अपराध रहित अबला का मेरे पिता ने कुष्ठी के साथ विवाह कर मुझे घर से निकाल दिया। उसकी निकाली हुई पृथ्वी पर घूम निकाली हुई पृथ्वी पर घूमने लगी। आपने ही मेरा इस आपत्ति रूपी समुद्र से उद्धार किया है देवी, आपको प्रणाम करती हूँ, मुझ दीनहीन की रक्षा करो। ब्रह्मा जी बोले, हे बृहस्पति, इसी प्रकार तुम सुमति से मन से देवी का बहुत स्तुति की, उसमें की गई स्तुति सुनकर देवी को बहुत संतोष हुआ और ब्राह्मणी से कहने कहने लगी कि हे ब्राह्मणी, तुम्हारे हे ब्राह्मणी, तुम्हारे उद्दालक नाम का एक अति बुद्धिमान, धनवान, कीर्तिमान और जितेंद्र पुत्र शीघ्र ही होगा। ऐसे कहकर वह देवी उस ब्राह्मणी से फिर कहने लगी कि हे ब्राह्मणी, और कुछ तेरी इच्छा हो तो वही मांगो, आप, आपकी क्या इच्छा है वही मनवांछित वस्तु मांग सकती हो। ऐसा भगवती दुर्गा का वचन सुनकर सुमति बोली कि हे भगवती दुर्गे, अगर आप मेरे ऊपर प्रसन्न हैं तो कृपा कर मुझे नवरात्रि व्रत विधि बताइए। हे दयावती, जिस विधि से नवरात्र व्रत करने से आप प्रसन्न होती हैं उस विधि और उसके फल का मेरे लिए विस्तार से वर्णन करें। इस प्रकार ब्राह्मणी के वचन सुनकर दुर्गा कहने लगी कि हे ब्राह्मणी, मैं तुम्हारे लिए संपूर्ण पापों को दूर करने वाली नवरात्र व्रत का विधि को बतलाती हूँ, जिसको सुनने से तमाम पापों से छूटकर मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। तुम ध्यान से सुनो। आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से लेकर, जो कि भक्तों जो है ये 15 अक्टूबर से हमारे नवरात्र प्रारंभ हो रहे हैं, वही तिथि की मैं बात कर रहा हूँ, 15 अक्टूबर 2023 से जो नवरात्रि प्रारंभ हो रहे हैं रविवार से, आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से लेकर 9 दिन तक विधि पूर्वक व्रत करें। यदि दिन भर का व्रत न कर सकें तो एक समय का भोजन करें। पढ़े लिखे ब्राह्मण से पूछकर घट स्थापना करें और वाटका बनाकर उसको प्रतिदिन जल से सींचें। घट स्थापना करें, वाटका बनाकर उसको प्रतिदिन जल से सींचें। महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती की मूर्तियां बनाकर उनकी नित्य विधि सहित पूजा करें और पुष्पों से विधि पूर्वक अर्घ दें। बिजोरा के फूल से अर्घ देने से रूप की प्राप्ति होती है। जायफल से कीर्ति, दाख के दाख से कार्य की सिद्धि होती है और आंवले से सुख और केले से भूषण की प्राप्ति होती है। इस प्रकार फलों से अर्घ देकर यथा यथाविधि हवन करें। खांड, घी, गेहूं, शहद, जौ, तिल, बिम, नारियल, दाख और कदम इनसे हवन करें। गेहूं के गेहूं के होम करने से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है।
खीर व चंपा के पुष्पों से धन और धन और पत्तों से तेज और सुख की प्राप्ति होती है। आंवले से कीर्ति और केले से पुत्र प्राप्त होता है। कमल से राज सम्मान और दाखों से सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। खांड, घी, नारियल, शहद और तिल इनसे तथा फलों से होम करने से वनवांछित वस्तु की प्राप्ति होती है। व्रत करने का, व्रत करने वाला मनुष्य इस विधान से होम कर, हवन कर आचार्य को अत्यंत नम्रता के साथ प्रणाम करे और यज्ञ की सिद्धि के लिए उसे यथापूर्वक दक्षिणा भी दे, महँगाई के हिसाब से उसको दक्षिणा भी दे। इस महाव्रत को पहले बताई हुई विधि के अनुसार जो कोई करता है उसके सब मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं, इसमें तनक भी संशय नहीं है। इन नौ दिनों में जो कुछ दान आदि दिया जाता है उसको करोड़ों गुना फल मिलता है। इस नवरात्र के व्रत करने से ही अश्वमेघ यज्ञ का फल मिलता है। हे ब्राह्मणी, इस संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाले उत्तम व्रत को तीर्थ, मंदिर अथवा घर में ही विधि के अनुसार करें। ब्रह्मा जी आगे बोले, बृहस्पति, इस प्रकार ब्राह्मणी को व्रत की विधि और फल बताकर देवी अंतर्ध्यान हो गई। जो मनुष्य या स्त्री इस व्रत को भक्तिपूर्वक करता है वह इस लोक में सुख भोगकर अंत में दुर्लभ मोक्ष को प्राप्त होता है। हे बृहस्पति, यह दुर्लभ व्रत का माध्यम मैंने तुम्हारे लिए बतलाया। ब्रह्मा जी के वचन सुनकर बृहस्पति जी आनंद के कारण रोमांचित हो गए और ब्रह्मा जी से कहने लगे कि हे ब्रह्मा जी, आपने मुझ पर अति कृपा की जो अमृत के समान इस नवरात्रि का व्रत महात्म सुनाया। हे प्रभु, आपके बिना और कौन इस महात्म को सुना सकता है? ऐसे बृहस्पति के वचन सुनकर ब्रह्मा जी बोले, हे बृहस्पति, तुमने सब प्राणियों के हित की करने वाले इस अलौकिक व्रत को पूछा, इसीलिए तुम धन्य हो। यह भगवती शक्ति संपूर्ण लोगों को पालन करने वाली है। इस महादेवी के प्रभाव को कौन जान सकता है? भक्तों, हमारी कथा आज की यहीं समाप्त होती है नवरात्रि की। मैं निवेदन करता हूँ, आप इसी प्रकार अच्छी अच्छी कथाएँ सुनने के लिए, आने वाले त्योहारों के बारे में जानकारी लेने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि आपको आने वाले त्योहारों का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। राधे राधे, जय श्री राधे, जय श्री कृष्ण, जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी, जय शीतला मैया की, जय शीतला मैया की, जय शीतला मैया की।